नागपूर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट को मीडिया अक्षेत्र के एक प्रसिद्ध संगठन जियो स्पैटियल वर्ल्ड वारा एक्सिलेंस मेट्रो प्रोजेक्ट अवार्ड प्रदान कर सम्मानित किया गया केंद्रिय सडक परिवहन राजमार और नागरिक उड्यान राज्यमंत्री श्रीविके सिंग्वारा हॉलिडे इन होटल एरोसिटी नई दिल्ली में आयजित एक समारो में ये वार्ड दिया गया जियो स्मार्ट इंफ्रास्ट्रक्चर 2022 के निरनायक मंडल ने महा मेट्रो को सर्वसमानित से यह पुरस्कार देने का फैसला किया श्री अमित घोष अपर सचिव केंद्रिय सड़क परिवहन मंत्राले राजमारगन ने निरनायक मंडल की अद्धशता की यह प्रतिष्टित पुरस्कारों जियो स्मार्ट इंफ्रास्ट्रक्चर अवार्ड का हिस्सा है और एक ऐसे संगठन को दिया जाता है जिससे बुनियादी धांचे के विकास संपत्ति सर्वेक्षन परिवहन में आमूल चुल परिवरतन किया है यह पुरस्कार उन संगठनों परियोजनाओं का व्यक्तियों को दिया जाता है जिनोंने इस शेत्र में उलकनिया कारे किये है निरनायक मंडल ने ट्राफिक जाम और सड़क दुरगटनाओ जैसे महत्वपुर्ण मुद्यों के साथ सबी आम नागरिकों को यातरा का एक आसान और सुविधाच रिनक साधन प्रदान करने पर नाकपूर मेट्रो परियोजना पर भी ध्यान दिया महा मेट्रो देश का पहला संगटन है जिससे 5D BIM सिस्टम लागू किया है 5D BIM डिजिटल परियोजना प्रबंधन की एक आधुनिक अवधारना है इसके तहत काम को बहुती उपयोगी तरीके से प्रबंधन किया जा सकता है BIM की मदद से महा मेट्रो परियोजना के समय और लागत को नियंतरित करने में सक्षम हुई हाल ही में केंद्रियमन नितिन गडगरी के हस्ते महा मेट्रो को सबसे बड़े डबल डेकर वाया डैक्ट और फ्लाइओवर ब्रीज ओन वन पिलर के साथ साथ डबल डेकर वाया डग्ट पर सरवादिक मेट्रो स्टेशनों निर्मान के लिए एशिया एंड इंडिया बुक प्रेकर्ड से सनमानित किया गया अपरचुनिती फ्लाइओव एशियो डिग्री ओर डिप्लोमा विध जोब फ्लाइओव एशियो एविएशन अड़मी थी शिए फ़ीज फ़ीज गानी नगर लड कॉलिट स्क्वेश बसाइट करनाथका बंक नागपूर